नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल big jankari। आज की इस वीडियो में मैं आपको India post payment bank और post office savings account यानी कि ippb अकाउंट और posb अकाउंट के डिफरेंस के बारे में बताऊंगा। दोस्तों ये जानना बहुत ही ज़रूरी है इन दोनों अकाउंट में क्या डिफरेंस है। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये दोनों अकाउंट यानी कि posb और ippb अकाउंट एक ही है या अलग अलग है। तो इस वीडियो में मैं आपका सारा कन्फ्यूजन क्लियर कर दूंगा, आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा। ये दोनों ही अकाउंट के बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा कि आपको पोस्ट ऑफिस अकाउंट में और ippb अकाउंट में क्या फैसिलिटी मिल जाती है। यहाँ सबसे पहले मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि आपको post office savings account जो है वो अलग है और ippb अकाउंट जो अलग है। ये दोनों में आपका अकाउंट नंबर अलग होता है और CFID अलग होती है। तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में कि आपको कौन सी अकाउंट में क्या सर्विस मिल जाती है। तो सबसे पहले यहाँ फीचर्स की अगर बात करें, यहाँ देखिए मैंने कॉलम के हिसाब से बनाया हुआ है ippb अकाउंट यानी कि India post payment bank और posb यानी कि post office savings account का। तो सबसे पहले अगर सर्विस की बात कर लेते हैं मोबाइल बैंकिंग की, तो आपको India post payment bank में इसका एप्लीकेशन है जो कि एंड्रॉयड आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, उसका नाम है India post payment bank. और posb यानी कि पोस्ट ऑफिस में अगर आपका सेविंग्स अकाउंट है तो उसका जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसका नाम है इंडिया पोस्ट मोबाइल बैंकिंग। तो फ्रेंड सबसे पहले ये जानना बहुत ही ज़रूरी है, ये दोनों ही अकाउंट अलग है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, post office savings account download में post office savings account में अकाउंट ओपन करते हैं, बट ippb का ऐप को डाउनलोड करते हैं और उसमें उसके कस्टमर आईडी या फिर अकाउंट नंबर डालकर लॉगिन करने की कोशिश करते हैं तो वो नहीं हो पाता है, क्योंकि दोनों ही अकाउंट अलग अलग है। तो आपको ध्यान में रखना है कि आपने कौन सा अकाउंट ओपन किया था। अब सेकंड बात कर लेते हैं इंटरनेट बैंकिंग की। तो आपको ippb में इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी नहीं मिलती है, जबकि पोस्ट ऑफिस में आपको इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी मिल जाती है, जिसकी वेबसाइट की लिंक ये है। अब थर्ड बात करते हैं एटीएम कम डेबिट कार्ड। तो ippb में अगर आपने अकाउंट ओपन किया है तो आपको वहाँ वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलेगा। वर्चुअल डेबिट कार्ड यानी कि आपको कोई फिजिकल डेबिट कार्ड नहीं मिलेगा, आपको सिर्फ उसकी के ऐप ippb के ऐप के अंदर ही आपको एक ATM card दिया जाएगा, जिसमें कि एटीएम का कार्ड नंबर रहेगा, एक्सपायरी डेट रहेगा, सीसीवी नंबर रहेगा और आपका नाम रहेगा। आप उसके रेफरेंस के मदद से आप कहीं भी इसको ऑनलाइन यूज़ कर सकते हैं। बट पोस्ट ऑफिस में जो आपको अकाउंट मिलता है उसमें आपको ATM card मिलता है, वो फिजिकल ATM card मिलता है, उसके साथ आपको पिन भी मिलेगा। चेकबुक और Passbook की बात करें तो आपको ippb में अगर आपने डिजिटल अकाउंट खोला है या रेगुलर सेविंग्स अकाउंट खोला है तो आपको चेकबुक Passbook नहीं मिलती है, सिर्फ करंट अकाउंट खोलने वाले पर्सन को मिलती है। But post office savings account की अगर मैं बात करूं तो आपको वहाँ चेकबुक भी मिल जाती है और Passbook भी मिल जाती है, दोनों ही चीज़ आप इंस्टेंट ले सकते हैं। तो इसके बाद अगर NEFT, RTGS और IMPS की बात करूं तो आपको India post payment bank यानी कि ippb में अवेलेबल है। आप गूगल पे, फ़ोन पे, बैंक ट्रांसफ़र की मदद से आप कहीं पे भी ippb से बैंक में या ट्रांसफ़र कर सकते हैं, गूगल से लिंक कर सकते हैं, फ़ोन पे से लिंक कर सकते हैं। बट अगर आपका account post office savings account में है तो आप सिर्फ post office to post office he account fund transfer कर सकते हैं मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग की मदद से।
आप पोस्ट ऑफिस से बैंक या बैंक से पोस्ट ऑफिस में कोई भी फंड ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। यहाँ एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपका अकाउंट आपने IPPB में भी ओपन किया है और पोस्ट ऑफिस में भी ओपन किया है और इन दोनों अकाउंट को आप लिंक कर देते हैं तो लिंक करने के बाद आप अपने पोस्ट ऑफिस के सेविंग्स अकाउंट से बैंक में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं IPPB के अकाउंट की मदद से। तो आप आगे और इसके फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड्स, फीचर्स जानने से पहले मैं आपको एक एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही ज़रूरी है जानना। जैसा कि आप जानते हैं, निवेश करना जितना ही ज़रूरी है उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है उसके रिकॉर्ड्स को मेंटेन करना। हम बहुत सारे लोग क्या करते हैं, रिकॉर्ड को मेंटेन नहीं करते हैं, जिसके कारण अगर हमारा कोई चीज़ डॉक्यूमेंट खो जाता है तो वो पैसे हमारे अनक्लेम्ड हो जाते हैं। आज तक अगर मैं टोटल वैल्यू की बात करूँ तो सत्तर हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का जो अमाउंट है वो अनक्लेम्ड होकर पड़ा हुआ है, कोई उसे क्लेम नहीं करता क्योंकि हमने उसका कभी रिकॉर्ड नहीं रखा हुआ है और खो जाने के बाद उसका अकाउंट नंबर ना होने के कारण वो पैसे डूब जाते हैं। तो ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें आप डाउनलोड करके इसमें अपने सारे इंफॉर्मेशन, फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स और पर्सनल डिटेल्स, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स की इंश्योरेंस डिटेल्स जो भी आपने किया है, एडवाइजर के कॉन्टैक्ट डिटेल्स, वेबसाइट जहां से आपने इशू किया है, डॉक्यूमेंट्स के डिटेल्स सब इसमें मेंटेन कर सकते हैं। बहुत इजी है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दी है, वहां से आप डाउनलोड करके इसमें अपने सारे इन्वेस्टमेंट डिटेल्स को रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो कि आपको अपने भविष्य के लिए यूजफुल होगा। और ऐसा भी होता है हम निवेश कर देते हैं बट हमारा अनफॉर्चुनेटली कुछ हो जाता है तो घर वाले को उनकी डिटेल्स नहीं मिलती है, बट ये रिकॉर्ड बुक अगर आप अपने घर पर रखते हैं, डाउनलोड करके उसमें सारा रिकॉर्ड्स रखते हैं तो फ्यूचर में उनको भी हेल्प मिलेगी। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे डाउनलोड करके रिकॉर्ड मेंटेन आज से ही कर, चालू कर दीजिए। अब यहाँ आगे फीचर्स की अगर बात करें तो यहाँ उसके बाद एसएमएस अलर्ट की बात करते हैं। IPPB में आपका अगर अकाउंट आपने खोला है तो आपको दस रुपया क्वार्टरली प्लस जीएसटी यानी कि करीबन ग्यारह रुपये चालीस पैसे या अस्सी पैसे के आसपास आपको ये लगता है। बट पोस्ट ऑफिस में एसएमएस जो चार्जेस है वो फ्री है, अलर्ट आपको कोई भी चार्जेस नहीं देना होता है। बिल पेमेंट और रिचार्ज की बात करें तो IPPB में ये अवेलेबल है, IPPB से बिल पेमेंट रिचार्ज कर सकते हैं, but post office savings account में आपको ये फैसिलिटी नहीं मिलती है। कैश डिपॉजिट और विड्रॉल की बात करें जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, IPPB में आपको कुछ लिमिट तक फ्री मिलती है डिपॉजिट और विड्रॉ की महीने में, but post office savings account में आप जितनी मर्जी चाहे उतनी बार डिपॉजिट और विड्रॉ कर सकते हैं, उसके कोई भी लिमिट नहीं है। फ्रेश इन्वेस्टमेंट की बात करें फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेश इन्वेस्टमेंट। बहुत सारे लोग यहीं पे कंफ्यूजन हो जाते हैं और वह गलत अकाउंट खोल बैठते हैं। अगर आपको पोस्ट ऑफिस में फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है यानी कि NSC, KVP, MS, RD, TDI, PPF, Sukanya, senior citizen किसी में भी, तो आपको पोस्ट ऑफिस का सेविंग्स अकाउंट खोलना होगा। पोस्ट ऑफिस का सेविंग्स अकाउंट खोलने के बाद ही आप ये पोस्ट ऑफिस की कोई भी स्कीम में फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ना ही IPPB के जरिए। तो यहाँ क्या होता है, लोग ऑनलाइन IPPB अकाउंट खोल लेते हैं, फिर वो फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने के सोचते हैं, जो कि पॉसिबल नहीं है। आपने अगर IPPB अकाउंट खोला है तो आप सिर्फ रिन्यूअल ही डिपॉजिट कर सकते हैं, यानी कि पीपीएफ, आरडी और सुकन्या में अगर आप रिन्यूअल्स या इंस्टॉलमेंट जमा करना चाहते हैं तो IPPB से आपका जमा हो जाएगा।
और पोस्ट ऑफिस से तो होगा ही होगा, आप चाहे जाके विजिट करके डिपॉजिट कीजिए, चाहे आप मोबाइल बैंकिंग या इंटरनेट बैंकिंग की मदद से कीजिए, बट IPPB से आप सिर्फ ये तीनों अकाउंट के रिन्यूअल जमा कर सकते हैं, बट पोस्ट ऑफिस में कोई भी फ्रेश इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। तो ये आपको ध्यान में रखना है। आपको अगर फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना है तो पोस्ट ऑफिस का सेविंग्स अकाउंट ही खोलना होगा। अब यहाँ अकाउंट स्टेटमेंट की अगर बात करें तो IPPB में आपको फ्री मंथली स्टेटमेंट मिल जाता है जो कि आपके ईमेल में आ जाता है, और पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में आपका जो है Passbook जैसे कि मिलती है तो आपका वो Passbook में सारा प्रिंट होता रहता है। अब यहाँ नेक्स्ट बात कर लेते हैं एनुअल इंटरेस्ट रेट की। तो अगर पोस्ट ऑफिस IPPB में अगर आपने एक लाख रुपए तक का बैलेंस रखा है तो आपको ढाई परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, और एक लाख से ज़्यादा रखा है यानी कि दो लाख रुपए तक रखे हैं तो आपको two point seven five percent के हिसाब से इंटरेस्ट मिलेगा। जबकि पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में आप जितना भी अमाउंट रखते हैं आपको फोर परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर हो जाता है, कहाँ ढाई परसेंट है कहाँ चार परसेंट का इंटरेस्ट है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इंटरेस्ट पेमेंट की अगर मैं बात करूं तो आपको क्वार्टरली इंटरेस्ट मिल जाता है IPPB में, but post office savings account में आपको ईयरली इंटरेस्ट मिलता है जो कि हर साल के इकतीस मार्च में आपका अकाउंट में क्रेडिट होता है। मिनिमम बैलेंस आपका IPPB में नील है, जबकि पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में आपको पाँच सौ रुपये का मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना है। मैक्सिमम बैलेंस की अगर मैं बात करूं तो आपको IPPB में दो लाख रुपए तक का ज़्यादा अमाउंट रख सकते हैं, दो लाख तक का अमाउंट रख सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं रख सकते हैं। बस पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में कोई भी लिमिट नहीं, आप जितनी मर्जी चाहे इसमें अमाउंट डिपॉजिट कर सकते हैं और रख सकते हैं। चार्जेस की यहाँ बात जानना बहुत ही ज़रूरी है। IPPB अगर अकाउंट आप खोलते हैं तो आपका रेगुलर अकाउंट या कर लेते हैं तो आपको एनुअल मेंटेनेंस चार्ज जो है नाइन्टी नाइन रुपीज़ प्लस जीएसटी देना होगा। जबकि पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट में अगर आप मिनिमम बैलेंस मेंटेन नहीं करते हैं तब आपको सौ रुपये का पेनल्टी लगता है जो कि आपके खाते से इकतीस मार्च को कट काट दिया जाता है। यहाँ आपका कोई एनुअल मेंटेनेंस चार्ज नहीं है। ये जो चार्जेस है सौ रुपये का, ये मिनिमम बैलेंस के ऊपर है, यानी कि ये पाँच सौ रुपये अगर आप मेंटेन नहीं करते हैं तो ये सौ रुपये आपका डिडक्ट हो जाएगा। अब यहाँ बात करते हैं अकाउंट क्लोजेस चार्जेस की, तो ये IPPB में नील है और post office account savings account भी अगर आप क्लोज करना चाहते हैं तो कोई भी चार्जेस नहीं देने होते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो फ्रेंड्स यहाँ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये जानना था कि आपको कौन सा अकाउंट खोलना है, तो यहाँ मैंने सारे डिटेल्स बता दिए। आपका अब क्या रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट तो ओपन करना ही है, अगर आप पोस्ट ऑफिस में निवेश करना चाहते हैं तो पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट जो ये है ये आपको खोलना कंपलसरी है। और ये खोलने के बाद अगर आप bank to post office transfer करना चाहते हैं या कुछ ऑनलाइन सर्विस लेना चाहते हैं तो आप IPPB अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं और इन दोनों अकाउंट को लिंक भी कर सकते हैं। ये दोनों लिंक कर लेंगे तो आपको और ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है ये IPPB के है और पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट के। अगर आपका कोई डाउट है तो आप यहाँ पर क्वेरी करके पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं इस प्रकार की वीडियोज़ और लाता रहता हूँ। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव भी इस चीज़ के बारे में जान सके, इनके डिफरेंस के बारे में जान सके। और एक बार कहना चाहूँगा फ्रेंड्स कि अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको नीचे एक लाल कलर का बटन दिख रहा होगा, उसको क्लिक करके। Thank you.